हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल मिश्रा स्वागत करता हूं आपका Education Lover YouTube चैनल पे। तो फ्रेंड्स, किसी भी सरकारी वैकेंसी की अपडेट आप सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे इस Education Lover YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। तो फ्रेंड्स, इस समय आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ सरकारी जॉब की एक नई वैकेंसी, जो कि वैकेंसी निकल के आई है बैंक की तरफ से। यदि आपका भी सपना है बैंक में जाकर जॉब करके अपने कैरियर को सुनिश्चित करने का, तो आपके लिए यह सुनहरा अवसर है। और यह जो वैकेंसी निकल के आई है यह सिडबी बैंक की वैकेंसी निकल के आई है, अर्थात small industrial development bank of India की तरफ से वैकेंसी आई है, जिसके रिगार्डिंग आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन चार मार्च से स्टार्ट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो करते हैं स्टार्ट और जानते हैं कि इस वैकेंसी के लिए क्या एज लिमिट रखी गई है, कितने पोस्ट निकाले गए हैं और क्या और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहे। तो आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, इस समय मैं आ चुका हूँ भारत की नंबर वन ट्रस्टेड साइट सरकारी वैकेंसी के रिगार्डिंग सरकारी रिजल्ट पे। यहाँ आपको नेम ऑफ द पोस्ट दिख रहा होगा, जिसमें SIDBI grade A assistant manager online form 2022, यानी कि यह जो फॉर्म है यह सिडबी बैंक के ए ग्रेड का फॉर्म है, जिसमें आपको जो पोस्ट मिलेगी वह असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट मिलेगी, जिसके रिगार्डिंग आज ही आपकी इस फॉर्म को पोस्ट किया गया है। अब आइए आगे बढ़ते हैं, इस फॉर्म के और डिटेल को समझते हैं। यह सिडबी अर्थात small industrial development bank of India, जिसे हम सिडबी के नाम से जानते हैं, जिसके रिगार्डिंग असिस्टेंट मैनेजर के ग्रेड ए पोस्ट पर रिक्रूटमेंट निकाली गई है और आपका एडवर्टीजमेंट नंबर है zero one grade A twenty twenty one twenty twenty two, short details of notification. तो फ्रेंड्स, इसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रखे गए हैं इसको सबसे पहले समझते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट्स में बात करें सबसे पहले कि आपका एप्लीकेशन ऑनलाइन अप्लाई होना कब से स्टार्ट होगा, तो वह आपका स्टार्ट आज से यानी कि चार मार्च दो हज़ार बाईस से हो चुका है, जिसके रिगार्डिंग आपका लास्ट डेट रखा गया है चौबीस तीन दो हज़ार बाईस, यानी चौबीस मार्च तक इस फॉर्म को भर सकते हैं आप। पे करने का लास्ट डेट भी आपका चौबीस ही है। एग्जामिनेशन डेट भी आपका दे दिया गया है सोलह चार दो हज़ार बाईस, यानी कि सोलह अप्रैल को आपका एग्जाम हो जाएगा और इंटरव्यू आपके मई दो हज़ार बाईस में होंगे। जिसके रिगार्डिंग एप्लीकेशन चार्जेस रखे गए हैं, तो जानते हैं कि बैंक की एप्लीकेशन चार्जेस ज़्यादा ही होती है, जिसमें अगर आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो ग्यारह सौ रुपये चार्ज रखे गए हैं। और यह इसलिए इतना चार्ज रखा जाता है कि बहुत सारे कैंडिडेट अप्लाई ना करते, मतलब जो योग्य कैंडिडेट हो, जो एक्चुअली में चाहता हो अप्लाई करना या जिसमें योग्यता हो एग्जाम क्रैक करने की, वही अप्लाई कर सके। इनका उद्देश्य यही रहता है इतना ज़्यादा फी रखने का। वहीं अगर एस टी एस सी वालों की बात करें तो एक सौ पचहत्तर रुपये पे करके इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और एज लिमिट की अगर बात करें तो इसमें एज लिमिट इक्कीस साल की रखी गई है और मैक्सिमम एज है आपकी अट्ठाईस साल, यानी मिनिमम एज आपकी इक्कीस साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी अट्ठाईस साल के बीच रहनी चाहिए। जिसकी रिगार्डिंग जो पोस्ट निकाली गई है वह अनरिजर्व के लिए कुल तैंतालीस, ओबीसी के लिए चौबीस, ईडब्ल्यूएस के लिए दस, एससी के लिए सोलह और एसटी के लिए सेवन और टोटल हंड्रेड पोस्ट निकाली गई है। जिसके रिगार्डिंग आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया खोजा है आपसे बैचलर डिग्री इन एलएलबी या लॉ या आपके पास बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग या आपके पास master degree in any stream, कोई भी स्ट्रीम से आप मास्टर यानी कि एमए किए हो, C A, C S, C W A, C F A और पी एच डी डिग्री अगर आपके पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और कितने परसेंट मार्क्स के साथ, तो मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स यानी फर्स्ट डिवीजन होनी चाहिए। वहीं एस टी एस सी वालों की बात करें तो उनके लिए केवल पचपन परसेंट मार्क्स चाहिए, तो अब वह लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों के लिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए, ठीक है। जिसके लिए आपके ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक एक्टिवेट हो चुका है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं कि मैं आपको इस वैकेंसी के बारे में सारी डिटेल आपको दे पाया हूं। अगर इसी तरह की सरकारी वैकेंसी की अपडेट सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर वीडियो को एक लाइक और एक शेयर जरूर कर दें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर और नई वैकेंसी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।